जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CRPF head constable and ASI steno पद के बारे में कि CRPF head constable and ASI steno पद में टोटल फॉर्म कितने अप्लाई किए गए हैं उसके बारे में आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। दोस्तों, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, नहीं तो आप पिछले वीडियो की तरह इस वीडियो में भी आप गलत गलत कमेंट कीजिएगा। उस वीडियो में आप सभी का एक बहुत ही ज़्यादा मिथ था कि सर आप जो बता रहे हैं वो गलत बता रहे हैं, तो आप सभी को हम बता दें कि आप लोगों ने शुरुआत की बातें सुनकर आप लोगों ने सिर्फ कमेंट किया है। जो जो स्टूडेंट अंत तक बने रहे, अंत तक मेरी बातों को समझे सुने, वह सभी लोगों ने कमेंट नहीं किया है। आप लोग शुरुआत की बातें सुने थे, आप लोगों ने शुरुआत की ही बातें सुनकर ही कमेंट कर दिए थे कि सर आप बता रहे हैं ये पूरा पूरा गलत है। I hope कि इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक सुनिएगा, उसके बाद ही कमेंट कीजिएगा। चलिए बात कर लेते हैं CRPF head constable and ASI steno पद के बारे में। दोस्तों, आप सभी को यह जो एप्लीकेशन है, यह एप्लीकेशन को थोड़ा सा आप सभी को स्क्रॉल करके दिखला दें। यह एप्लीकेशन मतलब CRPF ASI steno पद का है और यह form apply किया गया था 12 जनवरी को। ध्यान से सुन लीजिएगा, 12 जनवरी को form apply किया गया था CRPF ASI steno पद में। और आप सभी को बता दें, टोटल फॉर्म को जानकारी पाने के लिए हम एक ही तरीका अपना सकते हैं और वो आप सभी जानते हैं कि आवेदन संख्या, आवेदन संख्या से ही आप पता लगा सकते हैं कि टोटल फॉर्म कितने अप्लाई किए गए हैं। तो यह 12 जनवरी को CRPF ASI steno पद के लिए form apply किया गया था। तो उस दिन तक 12 जनवरी तक एएसआई में, CRPF ASI में 28,600 यहाँ पर आप सभी को दिख रहा होगा। थोड़ा सा और जूम आउट कर दें ताकि आप सभी के लिए क्लियर हो सके और गलत गलत धारणा जो है वो आप सभी के मन में न रहे। 28,600 यहाँ पर लिखा हुआ है एप्लीकेशन नंबर में, ठीक है। ये है एएसआई स्टेनो पद में 12 जनवरी तक का। और आप लोगों ने यही देखकर आप सभी लोगों ने गलत कमेंट किया था कि सर आप 28,000 की बात कर रहे हैं, यहाँ पर 5 लाख, 6 लाख, 7 लाख form apply हो चुका है। तो आप सभी के लिए हमने लास्ट में भी बताया था कि टोटल ऑफ 25 जनवरी तक फॉर्म कितना अप्लाई होगा, वो भी बातें बताए थे, लेकिन उस वीडियो को हम अंत तक बताए थे, लेकिन आप सभी लोगों ने शुरुआत की बातें सुनकर आप लोगों ने कमेंट कर दिया था, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं CRPF हेड कांस्टेबल की। तो CRPF हेड कांस्टेबल में 12 जनवरी तक में छियानवे हजार form apply किए गए हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि टोटल फॉर्म 25 जनवरी तक कितने अप्लाई हो जाएंगे, टोटल फॉर्म 25 जनवरी तक कितने अप्लाई हो जाएंगे। तो आप सभी के लिए ये बातें आप अच्छे से सुन लीजिए, उसके बाद कमेंट कीजिएगा। CRPF ASI steno पद में आप सभी का जो form apply होंगे 25 जनवरी तक वो हो जाएगा 2 लाख के आसपास, 2 लाख से ज्यादा अप्लाई नहीं होगा। ये आप सभी गारंटेड आप सभी को हम बता रहे हैं कि दो लाख से एक्स्ट्रा नहीं होगा, उससे कम ही रहेगा मगर उससे ज़्यादा नहीं रहेगा, ठीक है। अब आपको हेड कांस्टेबल की बात किया जाए तो हेड कांस्टेबल कम से कम पाँच से छह लाख बच्चे form apply करेंगे। सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल में पाँच से छह लाख और सीआरपीएफ एएसआई स्टेनो में दो लाख। अब आप पूरा टोटल इसको ऐड कर लीजिएगा तो सात लाख आठ लाख बच्चे अप्लाई करेंगे सीआरपीएफ और एएसआई स्टेनो दोनों पद मिलाकर, ठीक है। और आप सभी के मन में अगर यह डाउट है कि सर कोई बता रहा है आठ लाख, कोई बता रहा है दस लाख, कोई बता रहा है बीस लाख, तो यह सभी के सभी फेक बता रहे हैं या सभी के सभी गलत बता रहे हैं। दोस्तों आप सभी को बता दें, कोई भी व्यक्ति, कोई भी टीचर, कोई भी यूट्यूबर आपको ये नहीं बता सकता है एग्जैक्ट डेट कि इतना form apply हुआ है, कोई नहीं बता सकता है। सब अनुमानित बताएगा, दस हजार आगे या दस हजार पीछे, पचास हजार फॉर्म आगे या पचास हजार पीछे का ही बता सकता है, कोई एग्जैक्ट आपको नहीं बता सकता है, ठीक है ना। अगर आपको कोई बता रहा है तो वो फेक बता रहा है, वो गलत बता रहा है। आप सभी को हमने जो बताया है वही डाटा एकदम सेम होगा, उससे दस हजार हम आपको भी बता रहे हैं, उससे दस हजार बीस हजार आगे होगा या दस बीस हजार पीछे होगा, मगर उससे ज्यादा और उससे कम नहीं होगा। और आप सभी के मन में अगर कोई बता रहा है दस लाख बीस लाख, आप ही सोचो ना, यहाँ पर सेंट्रल लेवल के कास्ट सेंट्रल लेवल का मांग रहा है, यहाँ पर ओबीसी वाले स्टूडेंट के लिए कास्ट सेंट्रल लेवल के मांग रहा है, अगर वैसे स्टूडेंट के पास नहीं है वो कहाँ से अप्लाई करेंगे। इसमें बहुत सारे स्टूडेंट गलत भी किए हैं, ये स्टूडेंट जो है इनका भी गलत है। तो आप सभी के लिए नेक्स्ट जो वीडियो आएगा उसमें लगभग लगभग स्टूडेंट का ना एडमिट कार्ड पेंडिंग होने वाला है, उसके लिए नेक्स्ट वीडियो आप सभी के लिए हम लेकर आएंगे कि बहुत सारे स्टूडेंट कहाँ कहाँ गलतियां की हैं form apply करने में, वो आप सभी के नेक्स्ट वीडियो में बताने वाले हैं। आज की इस वीडियो में सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल और एएसआई स्टेनो पद के बारे में आप सभी को हमने बताया है कि टोटल फॉर्म आठ लाख के आसपास अप्लाई किए जाएंगे। I hope कि आप सभी को अच्छे से समझ में आए होंगे। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।